आप कहीं पर भी कभी भी meditate कर सकते हो in the sense कि इस moment में जो कुछ हो रहा है अगर उसके लिए आप aware हो तो आप meditation में हो तो इसे ही meditation हो जाती है जब हम इस moment में पूरी तरह से होते है जब हम पूरी तरह से aware होते हैं तो क्या करना है अगले कुछ minutes के लिए कुछ करना बनता है तो आपको क्या करना है अपनी आखे बंद नहीं करनी है कोई नौटंकी नहीं करनी है करके लिए से अराम से टिक करके बैठना है अपनी बैक सीधी रखनी है जो है उसको देखो जो आवाजे है यहाँ पर उसको सुनो उसके बारे में कुछ सोचना नहीं है फॉट्स आते हैं तो आने देना आएंगे अपने आप चले जाएंगे बट हमें actively सोचना नहीं है अराम से aware हो जाओ कि यहाँ पर अभी क्या हो रहा है हम aware नहीं है especially अब तो हम पूरी तरह से virtual world में है मोबाइल की दुनिया में ही खोए पड़े है पता ही नहीं हमारे आसपास में क्या हो रहा है तो यह meditation आप कहीं भी कर सकते हो कभी भी कर सकते हो metro में आ रहे हो वहाँ पर कुछ देर के अपने mobile को बंद गर के off करके जेब में डाला just be aware of कि क्या हो रहा है वहाँ अगर यह आप कर पाओ तो इसका इसका जो आगे जा करके क्या होगा एक ऐसी भी stage आजएगी आपकी life की कि आप कहीं पर भी जाओगी immediately वहाँ पर जो भी कुछ है उस सब अपने आपको reveal करतेगा आपके सामने आपको एक second में सब कुछ समझ आ जाएगा किसी person से मिलोगे तो एक second में समझ आ जाएगा अब यहाँ पर कोई जादू ही बाते नहीं कर रहा हूँ है समझ इन दा सेंस कि जो भी कुछ है एकदम से दिख जाएगा हमें दिखता ही नहीं है हमें पता ही नहीं लगता है यहाँ पर जो फ्रेग्रेंस है उसको हिल करने के कुशिश करो सुनाई दे रहा है क्या सुनाई दे रहा है देखो अभी यह चैर है लिए अवाज आई किया केसी ने अभी सभासे आई अलका-अलका कोई हिल रहे हैं वह आवाज आ रही है अगर आप पूरी तरह से अवेलेबल हो अभी यहां पर जो भी कुछ हो रहा है उसके लिए तो आपको concentrate करने की जरुवत नहीं है वो सब कुछ आपके पास अपने आप आएगा अवाज के पास आपको जाना पढ़ रहा है अपने आप आ रही है आपके पास तो उसमें जोर लगाने की जरुवत नहीं है होता है उसको हम देख नहीं पाते हैं सिर्फ जो नहीं होता है उसके पीछे भागते रहते हैं और अगर आप पूरी तरह से अवेलेबल हो जो है उसके लिए उसी को प्यार कहते हैं और प्यार क्या है बताओ आपके आजवास में कोई है और आप उसके साथ तो हो लेकिन यहां हो बाहर बाहर से उसके साथ हो ऐसा लग रहा है दोनों को लग रहा है कि वो मेरे साथ है मैं उसके साथ हूँ कोई किसी के साथ नहीं है इस ते लड़ाई चगड़े होते है आप किसी के साथ relationship में हो अगर आप वहाँ पर टिक करके अराम से बैठ करके देख पाओ कि उस person को क्या चाहिए अपनी life से तो आपके relationship अच्छी हो सकती है अगर आपको ये समझ आ जाए कि पूरी तरह से एक जगे पर कैसे होते हैं तो आप वो सब कुछ देख सकते हो जो और लोग नहीं देख सकते हैं जो और लोग के लिए देखना impossible है तो कि वो यहाँ जी रहे हैं आप यहाँ जी रहे हो अगर कोई काम कर रहे होगे तो आपको ऐसी सी चीजे नजर आजाएगी जो और अगो नहीं आ सकती तो चाहे आप जॉब कर रहे हो, चाहे बिजनस कर रहे हो मुश्किल है यह यह असान है असान है यह बहुत असान है तो करते क्यों नहीं हो सर किसी ने सिखाय है इनी पहले किसी ने इस तरह से बताया है यह नहीं किसी ने इसकी importance बताई ही नहीं क्या बताया बस पढ़ते रो पढ़ते रो पढ़ते रो खचरों की तरह लगे रहू लगे रहू लगे रहू सबका interest आपको खचर बनाने में है क्योंकि वो खुद खचर है क्या करेंगे पिचारे दुनिया की कोई भी problem बड़ी से बड़ी आपके लिए बड़ी नहीं होगी अगर आप उस जगह पर टिक करके उस problem को देख पाओ देखने का मतलब ही समझना है समझोगे कैसे कि जो भी आपकी लाइफ की प्रॉब्लम से उसके solutions कैसे निकालने है जब एक जगह पर टिक करके रुक करके अपनी उन problems को देख पाओगे जब वो problems अंदर हैं जब बाहर है और अगर पूरी तरह से देख पाओ तो क्या उसका solution निकालना मुश्किल है यह आसान है इसलिए तो कहता हूं सब आसान है बस ऐसे आराम से बैटना होता है कुछ नहीं करना होता है कहिके बार मैं ऐसे घंटों तक बैटा रहता हूं आके खुली होती है फिच होता नहीं है करना ही किले और नहीं ही आती नहीं आती सर्थ मेडिटेशन के लिए ती शांती की जबत होती है Not required शोर का अलग मजा है शांती का अलग मजा है Meditation क्या है पहले ये समझ आया Just to be available to what is Not what should be समझ गया ना हमारे अंदर की दुनिया क्या है जो है अम उससे खुश नहीं है This should be like this जो हमारी life है वो अभी सही नहीं है This should be like this We are always living in should be So living in what is जो अभी है Being available for what is Is meditation Subscribe channel and press the bell icon for the latest videos update